नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में फिर से एक बार बात करेंगे कोरोना वायरस की। जी हाँ, डेली हर दिन आपके पास किसी न किसी माध्यम से ये कोरोना वायरस की खबरें आ ही जाती हैं और लोगों के मन में डर है। लेकिन कोरोना वायरस से हट के आज बात करते हैं कि कोरोना वायरस से कितने लोगों की मौत हो रही है, कितने लोग अभी इससे जो है प्रभावित हैं, इससे संक्रमित हैं। इन बातों पे आज चर्चा करने से ज़्यादा बेटर है कि कोरोना वायरस को लेकर जो लोगों की नौकरियां जा रही हैं, जो लोगों के बेरोज, जो लोगों के रोजगार हैं वो ख़त्म होते जा रहे हैं, इस बात पे आज हम बात करते हैं और आपको बताने की कोशिश करते हैं कि आप, खास करके आप, जो हम और आप सबसे जुड़ी है रोजगार, जी हाँ, यानी रोजी रोटी की जो बात है वो जुड़ी है इस कोरोना वायरस से, उससे कैसे बच सकते हैं और कोरोना वायरस से कैसे फाइट कर सकते हैं। और इसी पे लगातार कल भी मैंने आपको बताया था कि मेनका गांधी ने भी जो है लोगों को समझाया है, देश के गृह मंत्री अमित शाह, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यहाँ तक कि स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन जी भी लगातार लोगों को समझा रहे हैं। तो कोरोना वायरस से रोजगार पे, हमारी नौकरी पे क्या असर है, वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि सबसे पहले दिल्ली में खास करके और हमारे इंडिया में भी अब हर राज्यों में होता जा रहा है कि जहाँ पे लोग ज़्यादा इकट्ठा हो पा रहे हैं, चाहे वो जिम का एक प्लेस हो या फिर वो सिनेमा घर हो या फिर तमाम वो जगह जहाँ पे लोग बहुत सारे इकट्ठा होते हैं, या वो स्कूल हो, कॉलेज हो, इंस्टीट्यूशन हो, ये तमाम जगह पे आप जानते हैं कि कुछ दिनों के लिए बंद कर दिया गया है। वो इसलिए कि आप जानते हैं कोरोना वायरस एक दूसरे से फैलने से होता है, एक दूसरे के टच से होता है, एक दूसरे के मिलने से ज़्यादा फैलता है। और इसकी नौकरियाँ इसलिए जा रही हैं कि आप जानते हैं कि एरोप्लेन उन्हें जो है रोक दिया गया है, कई वीज़ा को जो है कैंसिल कर दिया गया है और आप जानते हैं कि ट्रैवलिंग में भी अब लोगों को ज़्यादा इशू आ रहा है। तो लोग जो है अपने घर से जहां तक उनका ऑफिस से जाने में बहुत दिक्कत हो रहा है। तो एक तो वो पड़ा। दूसरी बात कि आपको उस दिन मैंने भी बताया था, चिकन, एक चिकन को लेकर जो है लोगों में बहुत सारी अफवाहें फैलाई जा रही हैं। तो उस चिकन के जो कारोबार हैं, उनके चिकन से जिनकी रोजी रोटी जुड़ी हुई है, वो भी एक ठप हो गई है। दूसरी बात कि लोग जो हैं घर से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, तो ट्रांसपोर्ट में जो है बहुत सारी दिक्कतें आ रही हैं। तो जिनका ट्रांसपोर्ट से जुड़ा हुआ मामला है वो भी जो है अब कोरोना वायरस के कहर से जो है उनके डर से उनकी भी रोजी रोटी ठप होती जा रही है। तो इसका जो है खास करके और सबसे बड़ा कोरोना वायरस का जो नौकरी पे एक असर पड़ रहा है वो हमारे देश की अर्थव्यवस्था पे असर पड़ रहा है। इकोनॉमिक इकोनॉमी जो है वो ठप हो रही है और वो इस वजह से क्योंकि जो एक सबसे बड़ा हमारा ग्लोबल ग्लोबल लेवल पे जो हमारा जो है बिजनेस होता है उस पर ये सबसे ज़्यादा असर पड़ रहा है। और इसीलिए पिछले दो, दो दिनों में हमारा जो सेंसेक्स है वो काफ़ी गिर चुका है और इसीलिए पहले ही हमारा अर्थव्यवस्था ज़्यादा ख़राब था और अब और ख़राब हो जाएगा ये कोरोना वायरस के कहर से। तो इसलिए नौकरी से बच अ, कोरोना वायरस से अपने नौकरी को बचाने के लिए बस वही बात है जो मैंने आपको कल भी बताया था, लेकिन फिर से जाते जाते मैं आपको बता दूं कि अपने आप को साफ सफाई रखें, अपने अ, खाना यानी लंच करने से पहले, डिनर करने से पहले अपने हाथ को अच्छे से धो लें। कोई व्यक्ति अगर छींकता है या खांसी करता है तो उससे आप एक मीटर का लगभग डिस्टेंस बनाए रखें और ज़्यादा अच्छा हो कि वैसे व्यक्ति से अभी फ़िलहाल संपर्क में न रहे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहें SPN9 news. नमस्कार।